अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं Farzana Memon आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ मैं imli ki chutney की रेसिपी। मैं आप लोग को आज इस रेसिपी में बताऊंगी कि इसकी imli का जो है पेस्ट किस तरीके से निकालना है और आप लोगों को इस imli ki chutney को किस तरीके से महफूज करना है। पूरा रमज़ान का महीना आप इंजॉय कर सकते हैं। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक पाव imli ले ली थी और इस imli को मैंने आधे घंटे पहले भिगा दिया था। Imli आप लोग जब भी लें और चटनी बना रहे हैं तो इसे आधे घंटे पहले भिगा दें ताकि इसका पेस्ट जो है ना वो आसानी से निकल आएगा, नरम हो जाएगी बिल्कुल। तो आप देख सकते हैं कि imli मेरी नरम हो चुकी है और मैं अच्छी तरीके से इसको दबा दबा कर पेस्ट निकाल लूंगी। देखो हाथों की मदद से ही ये काम किया जाता है। अगर आप लोग को नहीं बेहतर लगता तो आप लोग ग्लव्स पहन लें और उनकी मदद से आप इस तरीके से कर लें। बस यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली और imli के पेस्ट को मैंने उसमें शामिल कर दिया। अब इसके अंदर मैंने आधा गिलास पानी और डाल दिया है और जो बीज मैंने निकाल कर साइड पे रखे थे ना वो फिर इस पानी के अंदर मैंने भिगा दिए। अब इसे मैं फिर इसका पेस्ट निकालूंगी। आप देखिएगा कितना ये गाढ़ा पानी निकलेगा, हम क्यों ज़ाया करें इसको। तो इसे मैं अच्छी तरीके से देखें फिर निचोड़ निचोड़ के निकाल लूंगी। ये देखें सारे बीज इसमें से हमें निकाल लेने। तो आपको भी इसी तरीके से इस चटनी को बनाना है। ये चटनी बहुत ही मज़े की बनती है, बहुत ही जल्दी बनती है। और देखें अगर आप लोग ये चटनी बना के रख देंगे तो आप पूरा महीना इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखें फिर मैंने उस पानी को उस imli के अंदर डाल दिया। अब मैं इसे फिर तीसरी दफ़ा पानी में भिगो रही हूँ और इस, इसका मैं पेस्ट निकाल रही हूँ। यहाँ पर मैं imli का पेस्ट निकालती हूँ। तो तब तक अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को ऑल पे जाके सेट कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम रेसिपीज आपको बआसानी देखने को मिल सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने ये तीसरी बार पानी में पानी इसका निकाल लिया। अब यहाँ पर जो है पेस्ट हमारा तमाम तैयार हो गया है। यहाँ पर मैंने डाल दिया एक चम्मच भरकर कुटी हुई मिर्च, कुटा हुआ भुना हुआ जीरा एक चम्मच, काला नमक और सफ़ेद नमक। इन चार चीज़ों को हमने डालकर रख दिया कढ़ाई के अंदर। अब मैं यहाँ पर शामिल कर देती हूँ इसके अंदर आधा पाव के करीब गुड़। गुड़ अगर आप कूट के डालना चाहते हैं तो कूट के डाल दें। मैंने साबुत इसके अंदर रख दिया क्योंकि पक जाएगा। यहाँ पर थोड़ी सी मैंने डाल दी अजवाइन। इन सब चीज़ों को डालकर बस मैं चूल्हे पे रखूंगी और इसे मैं चमचा चलाती रहूंगी। और प्रोसीजर भी आगे मैं आपको इसको बता रही हूँ। आप लोगों ने अभी मेरी वीडियो ये पूरी नहीं हुई है रेसिपी, तो आप लोगों ने इसे एंड तक देखना है। आपको ये भी बताऊंगी कि imli इतनी पतली है तो गाढ़ी कैसे होगी। तो देखें बस गुड़ को आपको डालने के बाद छोड़ना नहीं है। अगर गुड़ कढ़ाई में लग गया तो इसमें जली हुई बदबू आएगी।
तो यहाँ पर जो है देखें गुड़ को मैं घुमाती रहूंगी, बस चमचा चलाते रहें और कुछ भी नहीं करना। अगर आप गुड़ तोड़ के डालेंगे तो आपको ये आसानी और आसानी हो जाएगी। बस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गुड़ जो है ना बिल्कुल गल गया है। अब यहाँ पर मैंने ले लिया दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर को आपको डायरेक्ट इसके अंदर नहीं डालना है। अगर आप इसमें डायरेक्ट डाल देंगे ना तो इसके अंदर गिठाने आ जाएंगी और आप इसे छुड़ा नहीं पाएंगे। बस इसे मैंने सादे पानी के साथ घोल लिया है। और आप देखें मैंने एक हाथ में चमचा पकड़ा है और दूसरे हाथ में कप, और उसकी मदद से थोड़ा थोड़ा करके आप डालते जाएंगे और बस इसे हिलाते जाएंगे। आपने देख लिया ये तरीक़ेकार कि इस तरीके से आपको इसमें कॉर्नफ्लावर शामिल करना है। देखिए आप, और कितनी खूबसूरत लग रही है ना चटनी हमारी, तो इतनी मज़े की लगती है खाने के अंदर कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो आप लोगों को अगर ये मेरी चटनी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। आपका कमेंट और लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है, तो आप लोग कमेंट और लाइक करना ना भूलिएगा। शुक्रिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चटनी हमारी कितनी गाढ़ी हो चुकी है। बस इतनी ही गाढ़ी रखनी है, हम चूल्हे को बंद कर देंगे क्योंकि ठंडी होने के बाद है ना और थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ पर देखेंगे कितनी मज़ेदार, यकीन जाने अगर आप लोगों ने ये चटनी को बना लिया ना तो आप लोग आलू बुखारे की चटनी भूल जाएंगे, इतनी मज़े की ये लगती है। तो आज ही बना लीजिए, मैंने तो बनाकर अपने फ्रिज में इसे सेव कर लिया है। आज ही बना लीजिए, बोतल भर के इसे फ्रिज में रख दीजिए और जब इफ्तार में ज़रूरत पड़े आप चटनी निकालें, इफ्तार में इसका लुत्फ़ उठाइए गर्मा गर्म पकोड़े और समोसों के साथ। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।